नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम laghutam यानी कि LCM और HCF में अंतर निकालेंगे, वो भी एग्जांपल के साथ में कि आपको समझ में आए कि एक्चुअल में LCM और HCF होता क्या है। तो यहाँ पर देखिए, मैं आपको सबसे पहले एक एग्जांपल के तौर पर बता देता हूँ कि ये होता क्या है, फिर हम इसको एक एग्जांपल के थ्रू करके भी देख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, मान लीजिए कोई संख्या है चार, छः और आठ, इन संख्याओं का यदि आप laghutam निकालेंगे तो laghutam क्या होगा, वो इन सभी संख्याओं से डिवाइड हो जाएगा। मतलब कि जो संख्या आएगी इनका LCM वो इन सभी से डिवाइड होगी। और HCF क्या होता है, जो इन सभी को डिवाइड कर दे। तो मतलब ये है कि इन सभी संख्या से डिवाइड होने वाली संख्या क्या कहलाती है, LCM, और इन सभी को डिवाइड कर दे वो संख्या क्या कहलाती है, HCF. तो चलिए इसको हम प्रूव भी करते हैं। तो चलिए इसका हम सबसे पहले क्या निकालते हैं, LCM. तो LCM निकालेंगे, देखिए दो से करते हैं, दो दूनी चार, दो तीन छः और दो चौके आठ, ठीक है, ये हो गया। फिर से करते हैं दो से, दो एकम दो, तीन बैसा का बैसा आ जाएगा, दो दूनी चार, ठीक है, ये हो गया। फिर इसके बाद में एक बार तीन से दे देते हैं तो वन का वन आ जाएगा, तीन एकम तीन और दो का वैसा का बैसा आएगा, ठीक। फिर इसके बाद में फिर दो से करते हैं, दो एकम दो, फिर एक बैसा का वैसा ये, और इसके बाद में दो एकम दो, ठीक है। अब देखिए हमारे पास क्या क्या संख्या आ गई, दो दो तीन दो, ठीक है। अब इसका चलिए हम करते हैं, दो गुणा दो गुणा तीन गुणा दो, ये आ गया। अब इसका हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, देखिए दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ तीन चौबीस, ठीक है। तो चौबीस क्या आ गया, चौबीस जो है इन सभी का LCM आ गया। तो LCM क्या आ गया, चौबीस, ठीक है। अब देखिए हम HCF निकालते हैं, तो HCF क्या होता है, HCF करेंगे हम, देखिए बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं आपको समझा दूंगा। तो देखिए चार के हम गुणनखंड करेंगे क्या होगा, दो गुणा दो, दो दूनी चार हो जाएगा। फिर इसके बाद छः के करेंगे तो यहाँ पर तीन गुणा दो ये आएगा। फिर इसके बाद में हम करेंगे आठ के, तो यहाँ पर क्या आएगा, दो गुणा दो गुणा दो, ठीक है, दो दूनी चार, चार दूनी आठ। अब देखिए LCM क्या होता है, जो इन सभी में कॉमन हो, इन सभी में कॉमन क्या है, दो है, तो दो क्या हो गया हमारा L sorry H C F, H C F हमारा हो गया दो। अब देखिए, अब सिंपली हम इस सभी इस सभी को हम यहाँ पर मिटा देते हैं, ठीक है, इन सभी को हम मिटा देते हैं, हमको क्योंकि पता चल गया है, पता हमको चल गया है कि LCM आया है हमारा कितना, चौबीस, और HCF हमारा आया है दो, ठीक है। LCM आ गया चौबीस और HCF आ गया हमारा दो। अब देखिए आपको यहाँ पर क्या समझ में आया। अब देखिए इसका LCM क्या है, LCM, LCM क्या है, चौबीस। अब देखिए चौबीस यहाँ पर चार से डिवाइड हो रहा है, चौबीस छः से डिवाइड हो रहा है, और यहाँ पर चौबीस आठ से भी डिवाइड हो रहा है। मतलब कि LCM क्या है, इन सभी संख्याओं से डिवाइड हो जाए वो संख्या क्या है, LCM, और HCF क्या है, जो इन सभी को डिवाइड कर दे। अब देखिए हमारा H C F, H C F क्या आया था हमारा, दो आया था। अब देखिए दो से ये भी डिवाइड है, दो से ये भी डिवाइड है और दो से ये भी डिवाइड है। तो आपको समझ में आ गया कि LCM HCF एक्चुअल में होता क्या है। तो LCM क्या होता है, जो इन सभी से डिवाइड हो जाए और hcf क्या होता है इन सभी को डिवाइड कर दे। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो समझ में आ गई है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन जब भी आए तो आप उसको सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।